Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो हम designer belt blouse बनाएंगे और इसे हम प्रिंसेस कट 34 साइज़ का बनाने वाले हैं। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग और मैन फैब्रिक दोनों हमने यहाँ पर 80-80 सेंटीमीटर लिए हैं। इसकी कटिंग पहले पेपर पर करेंगे। तो यहाँ पर blauj की जो टोटल लेंथ है वो हमें 14 इंच की रखनी है, जिसमें हम 1 इंच प्लस करेंगे मार्जिन का, तो 15 इंच लेना है। 15 इंच पे हम मार्क करेंगे। इसे हम deep neck के अकॉर्डिंग बना रहे हैं, तो शोल्डर लेंगे हम 5.5 इंच, आर्मो लेना है 5.5 इंच। लाइन को ड्रॉ कर लेना है। यहाँ पर हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे, तो चेस्ट का फोर्थ पार्ट है हमारा 34, जिसका फोर्थ चेस्ट है 34, जिसका फोर्थ पार्ट लेंगे हम तो होगा 8.5 इंच और 2.5 इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए। तो 2.5 इंच हमने मार्जिन के लिए ले लिया है। अब यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, तो वेस्ट हमारी 28, उसका fourth part 7 inch, 2 inch tucks के लिए और 2.5 इंच मार्जिन के लिए लेना है। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे और 1 इंच से आर्म होल के साइड पर गोलाई देनी है। अभी यहाँ पर प्रिंसेस कट की मार्किंग करनी है 3.5 इंच पर और टक्स पॉइंट लेना है हमको 10 इंच पर, क्योंकि 34 32 में टक्स पॉइंट 10 इंच ही आता है। या आप 36 साइज़ का बना रहे तो 10.5 इंच लीजिएगा। यहाँ पर प्रिंसेस कट का शेप देना है इस तरीके से। टक्स की जो विड्थ है वो 2 इंच की रखी है हमने, तो हमें यहाँ पर देखिए 1.75 इंच पे मार्किंग की, 0.25 हमने साइड से मार्किंग की है इस तरीके से। अगर आप एक साइड से भी मार्किंग करेंगे तो भी चलेगा। अब यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे 2.5 इंच पर। यहाँ पर हम लाइन को ड्रॉ करेंगे। अभी यहाँ पर हम देखिए 1 इंच की मार्किंग करेंगे और लाइन को ड्रॉ करना है। यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमने गोलाई दे दी है और अभी हमें इसे कट करना है। ये देखिए इस तरह से साइड वाला पार्ट हमारा कट हो जाएगा। नीचे के साइड हम इसमें बेल्ट लगाएंगे।
यहाँ पर बैक पार्ट भी इस तरीके से कट कर लेना है। और यहाँ पर ये बैक पार्ट है हमारा, जिसका चौथा भाग आएगा चेस्ट का 8.5 इंच और 2 इंच मार्जिन का लेना है। यहाँ से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके इसको कट कर देना है क्योंकि इतना फैब्रिक एक्स्ट्रा है हमारा। अब ये बैक पार्ट हो गया। अभी हमें इन्हें इस तरह से प्रिंसेस कट वाले पार्ट को कट कर लेना है और इनको लाइनिंग फैब्रिक पर हमें मार्किंग करनी है। इस तरह से रखकर एज it is इसकी मार्किंग करेंगे। ये देखिए फ्रंट वाले पार्ट की मार्किंग है। अब बैक वाले पार्ट की मार्किंग करनी है हमको। तो जो पेपर था उसी को रखकर एज it is marking करेंगे, पर बैक वाले जो इसके हुक है वो बैक में रखने हैं और बैक पार्ट के लिए हमें यहाँ पे हाफ इंच की मार्किंग करनी होगी आई हुक की पट्टी के लिए। तो वही सेम पेपर यहाँ पर रखना है, सेम नहीं जो बैक वाला था ना वो रखना है। और इस तरीके से इसकी एज it is marking कर देनी है। और इन दोनों पार्ट को हमें कट कर लेना है। तो देखिए फ्रंट और बैक पार्ट दोनों हमने कट कर लिया। अब इन्हें हम मेन फैब्रिक पर कट करेंगे। तो इसकी जो डिज़ाइन है वो हमें देख लेनी है कि किस टाइप से आएगी। तो इसको हमें यहाँ से इस तरह से फोल्ड करते हुए कट करना है। ये देखिए इस तरीके से।
ये देखिए, इस तरह से हमने इसको कट कर लिया है और अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच करना है। साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए, इसको भी स्टिच कर लिया। अभी हमें पेपर पेस्टिंग लेनी है। नेक की विड्थ 2.5 इंच रखनी है। नेक की लेंथ हम 7 इंच रख रहे हैं। शोल्डर को स्टिच कर देंगे तो 6.5 इंच रहेगी। अब यहाँ से नीचे के साइड से इसकी जो विड्थ है नेक की उसको बढ़ाएंगे, 3 इंच तक करेंगे और इस तरीके से एक बॉक्स बनाएंगे। अभी हमें यहाँ पे नेक को ड्रॉ कर देना है, तो किसी भी शेप का आप ड्रॉ कर सकते हैं यहाँ पर। ये देखिए, इस तरीके से साइड से हमें एक्स्ट्रा ले लेना है 1 इंच और उसको कट कर देना है। कट कर दिया, लाइनिंग फैब्रिक पर पेस्ट कर लिया, साइड से फोल्ड भी कर लिया। अब मेन फैब्रिक पर सेंटर पर एक मार्किंग करेंगे और जो नेक है उसके सेंटर पर भी एक मार्किंग कर ली है और दोनों को बराबर से रखते हुए हमें इस तरह से स्टिच कर देना है। अब देखिए, इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम कट करेंगे और नेक पर कट लगाएंगे। तो देखिए, इसको पलट दिया है। अब जो प्रिंसेस कट वाले पार्ट है इसको स्टिच करना है। तो क्रॉस में पट्टी कट की है लाइनिंग फैब्रिक की, डबल करते हुए इसे स्टिच करेंगे। कट लगा लेना है गोलाई पर और एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करना है। अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। इसी तरीके से दूसरा पार्ट भी स्टिच कर देना है और अभी हमें प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच कर देना है।
ये देखिए दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे। अभी यहाँ पर हमने बेल्ट लिया है, बेल्ट की जो लेंथ ली है वो हमने ली है 29 इंच की, क्योंकि जो हमारी वेस्ट है वो तो 28 इंच की है, 1 इंच इसमें प्लस किया है मार्जिन के लिए। अभी जो हम यहाँ पर लेस लगा रहे हैं वो हम यहाँ पर लटकन वाली लेस लगा रहे हैं और इसे लगाने के लिए हमने यहाँ पर सिंगल फुट यूज़ किया है, क्योंकि सिंगल फुट से फिनिशिंग के साथ लेस लगकर कंप्लीट होती है। ये देखिए, तो इसमें साइड में नेट दिया हुआ है, नेट पर हमें स्टिच करके इसको यहाँ पर पूरा हम इसको अंडरग्राउंड करके स्टिच करेंगे बेल्ट में। तो उस तरह से जो इसमें मोती वगैरह लगे हैं उनके बिल्कुल साइड से हम स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए हमने इसको कट कर दिया है, स्टिच कर दिया है। अब यहाँ पर पेपर पेस्टिंग को हमने पेस्ट कर लिया मेन फैब्रिक पर। जितना हमने लाइनिंग फैब्रिक लिया था ना उतना ही हमने यहाँ पर पेपर पेस्टिंग को लेकर इस पर पेस्ट कर दिया। अब एक साइड से हमें इसे फोल्ड कर देना है और जो इसकी दूसरी साइड है वो हमें लेस पर रखकर स्टिच करना है। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए इसे स्टिच किया, साइड से भी हम इसको स्टिच करेंगे। कॉर्नर जो है वहाँ पर हमने कट लगा दिया है, इसे पलट देना है। पलटने के बाद इसके साइड पर जो मैंने लेस लगाई है उसके साइड पर बिल्कुल स्टिच कर देंगे पास से।
तो यहाँ पर देखिए हमने बिल्कुल साइड से इसको स्टिच कर दिया है। तो जो हमारा बेल्ट है वो कंप्लीट हो गया है। अब हमें इसे blauj में स्टिच करना है। तो देखिए blauj में स्टिच करने के लिए क्या करना है, बेल्ट का जो सेंटर है उस पर एक मार्किंग करनी है और blauj का सेंटर है उस पर एक मार्किंग करनी है। अब इसको इस तरीके से रखकर हम स्टिच कर देंगे। ये देखिए, तो स्टिच कर दिया है हमने इसको, यहाँ से स्टिच कर देना है और पूरा स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर आप थोड़ी सी रफ स्टिच करिएगा क्योंकि यहाँ पर हमें बैक पार्ट को भी इसमें स्टिच करना होगा। तो देखिए दोनों ही साइड से हमने बेल्ट को स्टिच कर दिया है, बेल्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। तो अभी हमें यहाँ पे आर्महोल के साइड पर हाफ इंच की गोलाई देनी होगी, जो कि हम फ्रंट पार्ट में देते हैं। तो हाफ इंच की गोलाई देनी क्योंकि ये deep neck के अकॉर्डिंग हम इसे बना रहे हैं। अब यहाँ पर नेक की विड्थ बैक पार्ट भी 2.5 इंच, नेक की लेंथ हमने 10.5 इंच रखी है। इस टाइप से हमको इससे बॉक्स बनाना है जिसमें हम नेक को ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पर आप कोई भी अपनी पसंद का शेप दे सकते हैं। ये देखिए इस टाइप का शेप दिया हमने इसे और अभी हमें इसको कट कर लेना है। और पेपर पेस्टिंग पर भी हम नेक को पेस्ट कर कर नेक पर ही पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर दो तरीके से आप नेक को कंप्लीट कर सकते हैं, एक तो पेपर पेस्टिंग लगाकर लाइनिंग फैब्रिक में और एक यहाँ पर मेन लाइनिंग फैब्रिक पर पेस्ट करके और इस तरीके से आप स्टिच कर सकते हैं। अगर जब कभी भी आपके पास एक्स्ट्रा फैब्रिक लाइनिंग फैब्रिक नहीं हो एक्स्ट्रा, तो आप इस टाइप से नेक को बना सकते हैं। बट आप ये जब ही बना पाएंगे जब आपका मेन जो फैब्रिक है वो ट्रांसपेरेंट नहीं होगा। ठीक है, नेक को हमने इस तरीके से कंप्लीट कर लिया। अब हुक की पट्टी लगानी है तो लाइनिंग फैब्रिक को डबल करते हुए स्टिच किया। एक स्टिच हम इसके ऊपर से कर रहे हैं, ऊपर के साइड से फैब्रिक को फोल्ड करते हुए।
एक इसके साइड से स्टिच कर देना है। इस तरीके से हमने हुक की पट्टी को कंप्लीट कर दिया है। अभी हमें आई की पट्टी लगानी है, तो इसे वीट में हमने 3 इंच रखा। ऊपर के साइड से इसमें एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है इसे फोल्ड करने के लिए और इस तरीके से एक बार और फोल्ड करके स्टिच कर देंगे। तो आई की पट्टी भी कंप्लीट हो गई है। अभी हमें इसमें बैक टक्स लगा देना है जिसकी लेंथ हम 4 इंच रखेंगे। अभी देखना यहाँ पर हमने पट्टी लगा लेनी है। तो आप सोच रहे होंगे मैंने यहाँ पर पट्टी क्यों लगाई है, क्योंकि बैक वाला जो बेल्ट है वो तो हम इसमें स्टिच करने वाले हैं, बट यहाँ पर आई की पट्टी भी लगी है जिसमें हम नेक जो हमारा बेल्ट है उसको स्टिच नहीं करेंगे, तो इसलिए हमने यहाँ पर दोनों साइड पट्टी लगाई है और हमने शोल्डर को स्टिच कर लिया है। तो फ्रेंड्स स्लीव्स की जो वीडियो है वो मैंने ऑलरेडी आपको अपलोड कर दी है चैनल पर। ये देखिए, ये दोनों पार्ट बराबर से होना चाहिए, फ्रंट और बैक पार्ट। तो जो हमारी स्लीव्स है उसकी वीडियो चैनल पर अपलोड कर दी है, अगर आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर भी आप इसे देख सकते हैं और blauj के लिए स्लीव्स को बना सकते हैं। और अगर इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी अभी आपने मुझे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर भी आप मुझे फॉलो कर लीजिएगा। वहाँ पर मैं रेगुलर वीडियो अपलोड करती हूँ, तो आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी ज़रूर से फॉलो करिएगा। अब यहाँ पर देखिए फिटिंग लगा दी थी हमने, एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच कर देना है यहाँ पे। और अभी हमें फिटिंग लगानी है तो सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करेंगे। यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट ले लेना है और स्लीव्स राउंड का हाफ लेना है। तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें फिटिंग लगानी है। तो देखिए जब आप आर्म होल को बराबर रखेंगे तो आपकी जो ये साइड वाली फिटिंग होगी वो भी बिल्कुल बराबर आएगी। अब ये बेल्ट है, बेल्ट को हमने इतना ओपन कर लिया और ओपन करने के बाद हमें इसको बैक पार्ट में स्टिच कर देना है। तो देखिए इस तरीके से हम इसे स्टिच करेंगे। ये देखिए बेल्ट को स्टिच कर लिया। तो फ्रेंड्स ये है हमारे blauj का फाइनल लुक। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.